अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके सफ़र यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों जो मैं आपको बहुत ही बड़ी अपडेट बताने वाला हूँ, तीन इंडियन लड़कियों को Dubai Airport पर गिरफ्तार किया गया है। और एक खबर दोस्तों आ रही है, यदि आप यूएई में मौजूद हो, यदि अभी आप कनाडा जाते जाना चाहते हो स्पॉन्सरशिप के साथ, आपको किसी तरह का कोई चार्ज देना नहीं पड़ेगा, बस आपको टिकट का पैसा लगेगा, यानी फ़्लाइट का पैसा लगेगा। तो ये वीडियो को ज़रूर देखिएगा, सारी जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों अपडेट के बारे में बात हम लोग कर लेते हैं। तीन लड़कियों जो गिरफ्तार किया गया, तो दोस्तों वो तीनों लड़कियाँ जो थी वो वो इंडिया की थी, यानी भारत की वो रहने वाली थी। उनका फ़्लाइट था मुंबई एयरपोर्ट से। तो मुंबई एयरपोर्ट से दोस्तों फ़्लाइट उनकी उड़ान भरी। Dubai Airport जब पहुंची तो दोस्तों उन तीनों लड़कियों का चाल चलन थोड़ा लो, तो लोगों को अजीब लगा, कस्टम विभाग को थोड़ा अजीब लगा, जिसके वजह से तीनों लड़कियों को बुलाया गया। और तीनों लड़कियों को बुलाने के बाद कस्टम विभाग की तरफ से जब चेकिंग किया गया तो चेकिंग के दौरान उसके पास लगभग 20 से 25 लाख रुपए कैश उसके पास मौजूद थे। 20-25 लाख उनके पास कैश मौजूद था और लगभग 10 से 15 तोला उनके पास सोना था। तो साथियों, जाहिर सी बात है कि इतना ज़्यादा पैसा होना और इतना ज़्यादा कैश होना, इतना ज़्यादा सोना होना, ये इलीगल तो होता ही है। तो इसी की वजह से फिलहाल तीनों को गिरफ्तार किया गया है और पूछताछ वगैरह है वो पूछताछ जो है वो की जा रही है कि इतने पैसे लेकर वो दुबई में आखिर क्यों लेकर आई, कितना कैश। अब दोस्तों अकाउंट में तो आप लेकर आ सकते हैं, पर इतना कैश पैसा आखिर लोग लेकर वो क्यों आई थी तीनों महिलाएं। प्लस उतना दोस्त सोना जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप एक तोला दो तोला ही सोना को आप ला सकते हो, पर वो पंद्रह तोला के आसपास वो सोना लेकर आई थी, जिसके वजह से उसे गिरफ्तार किया गया। फिलहाल पूछताछ दोस्तों अभी जारी है, जैसे कोई इस पर रिपोर्ट आती है कि आखिर वो लेकर क्यों गई थी, मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। एक अपडेट दोस्तों आ रही है, यदि आप यूएई में अभी मौजूद हो, यूएई के दोस्तों किसी भी शहर में मौजूद हो, दुबई में, शारजाह में, अजमान में या फिर कहीं भी मौजूद आप हो, तो यदि अभी आप कनाडा जाना चाहते हो तो दोस्तों कनाडा स्पॉन्सरशिप लेके आप जा सकते हो। किसी भी एजेंट के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है, डायरेक्ट आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों उसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन मैंने डाला हुआ है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ओपन जब कीजिएगा तो वहाँ पर आपको सारा डिटेल वहाँ से आपको मिल जाएगा। वहाँ से आप बात कर लीजिए डायरेक्ट कंपनी से और बात करके दोस्तों आप जा सकते हो। बस आपको सिर्फ फ्लाइट का पैसा देना पड़ेगा, बाकी किसी तरीके का पैसा आपको देना नहीं पड़ेगा। ये ऑफर बहुत ही अच्छा है। तो ये दोस्तों दो ही जानकारी थी आज के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, भाई को चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। जय हिंद एंड टेक केयर।